अरे, ये क्या हो गया? मैंने तो पूरी फ़ाइल छिपा के रखी थी, ये वापस कैसे दिखने लगी?
जी हाँ दोस्तों, अगर आपने भी कुछ Files hide की लेकिन उसे किसी ने अनहाइड करके देख लिया तो आपका hide करने का कोई पर्पज़ ही नहीं रहा। तो अगर आप चाहते कि भाई आपकी File hide तो रहे लेकिन कोई उसे अनहाइड ना करे, तो ये वीडियो आपके लिए। मैं सतीश कंप्लीट टेक्नोलॉजी चैनल पे लेके आया हूँ एक इंटरेस्टिंग टॉपिक। अगर इंटरेस्टेड हो तो वीडियो एंड तक देखिए। चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपसे कहा कि मैं आपको दिखाने वाला हूं कि File hide कैसे करते हैं, टेक्निकली hide करने वाले, जो कि टेक्निकल पर्सन ही उसे अनहाइड कर पाएगा, और वो भी बहुत स्मार्ट होना चाहिए टेक्नोलॉजी में आपकी तरह। जैसे आप मेरे वीडियो देख रहे हो तो आप स्मार्ट हो, राइट। तो मैं आपको दिखाता हूँ, डेस्कटॉप पे लेके चलता हूँ और वहाँ पे दिखाता हूँ कि भाई File टेक्निकली कैसे hide की जाती है। करना क्या है, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। मेरे डेस्कटॉप पे आइए, यहाँ पे आप डेस्कटॉप पे देख पाएंगे कि मेरे डेस्कटॉप पे ढेर सारे फोल्डर है। इसमें से प्रैक्टिस नाम का फोल्डर आपको यहाँ पे एक दिखाई दे रहा है और इसमें कुछ Files है। अब इस प्रैक्टिस नाम की फोल्डर के अंदर जो Files है, मैं इन्हें अगर राइट क्लिक करके hide करता हूँ, राइट, आपको पता है राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज में एक हिडन ऑप्शन आपको मिलता है, आपने यूज़ किया ही होगा, नहीं किया तो बता देता हूँ। हिडन, यहाँ से अगर मैं hide करता हूँ तो इसे कोई भी अनहाइड कर सकता है, कोई भी इसे शो कर सकता है। बेसिकली मैं यहाँ पे ये दिखा भी देता हूँ कैसे अनहाइड होता है, कैसे शो होता है। ये देखिए, यहाँ से ये पूरी File hide है, अभी अभी लोगों को नहीं दिख रही है, लेकिन अगर कोई File में जाता है, यहाँ पे ऊपर दिखाई दे रहा है एक ऑप्शन आपको File मेनू, राइट, File में जाता है, File के अंदर change folder and search options पे अगर वो क्लिक करता है, मैं आपको दिखा रहा हूँ क्या हो रहा है। देखिए File में change folder and search options में व्यू में, व्यू टैब के अंदर आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिया गया है show hidden files folders and drives. ये अगर वो चेक कर लेता है और इसे वो अप्लाई कर देता है तो यहाँ पे ये सारी की सारी File विजिबल है, दिखाई दे रही है। तो ये आपके साथ प्रॉब्लम हो सकता है, इसीलिए मैं क्या कर रहा हूँ, मैं एक कमांड बताने वाला हूँ जिस कमांड की मदद से आप ये पूरी File गायब कर सकते हो और ये आप ही शो कर सकते हैं। कैसे, मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले करना क्या है, आपके कंप्यूटर पे एक dos command चालू करना है। dos command चालू करने के लिए आपको लिखना क्या है, रन कमांड में आपको cmd लिखना है। रन कमांड लाने के लिए windows और आर की प्रेस कीजिए। नहीं पता है तो मैं बता रहा हूँ, यहाँ पे ध्यान से देखिए। windows और आर की प्रेस करने के बाद आपके सामने इस तरह से रन कमांड आती है, उसमें cmd लिखना है। cmd जो कि हम dos command का विंडो ओपन करने के लिए कमांड यूज करते हैं। चलो आपके सामने आ चुकी है dos command और पीछे मेरा प्रैक्टिस नाम का फोल्डर भी ओपन है। मैं डायरेक्टली साइड बाय साइड दिखाना चाहूँगा कि भाई जादू क्या होता है। तो यहाँ पे dos command में आपको कमांड लिखनी पड़ती है क्योंकि ये थोड़ा सा टेक्निकल है, तो भैया ऐसा नहीं कि भाई क्लिक किया और hide हो गया। ये कमांड उन्हीं को मैं बता रहा हूँ जो एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, तो इसीलिए ये कमांड ज़रा ध्यान से सीख लो।
यहाँ पे मैं टाइप करूँगा सबसे पहले उस फोल्डर का लोकेशन, मतलब उस फोल्डर में मुझे जाना पड़ेगा, उसके बाद ये File hide होगी। अब फोल्डर में हम जाएंगे कैसे? मेरा फोल्डर कहाँ पे है? डेस्कटॉप पे है। आपके केस में डी ड्राइव में हो सकता है, ई ड्राइव में हो सकता है, जिस भी ड्राइव में है आपको सबसे पहले उस फोल्डर में जाना पड़ेगा। तो सी डी स्पेस करके मैं उस फोल्डर में जा रहा हूँ। ये देखिए सी डी स्पेस डेस्कटॉप और एंटर करूंगा तो मैं पहले डेस्कटॉप पे जाऊंगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं डेस्कटॉप के अंदर आ चुका हूँ। उसके बाद दोबारा मैं लिखूंगा सी डी स्पेस फोल्डर का नाम लिखूंगा, प्रैक्टिस नाम का फोल्डर है मेरा यहाँ पे, तो मैंने लिखा सी डी स्पेस प्रैक्टिस। ये प्रैक्टिस फोल्डर के अंदर मैं आ चुका हूँ। यहाँ पे आपको ये पाथ में दिखाई दे रहा है कि ये प्रैक्टिस फोल्डर उस पाथ में ऐड हो चुका है। इसका मतलब ये होता है कि भाई आप प्रैक्टिस फोल्डर में हो अभी, राइट। ये dos command में आपको इस तरह से ये फोल्डर ओपनिंग बताता है कि भाई ये फोल्डर आपका ओपन हो चुका है, इसे ओपन बोलना है, आप प्रैक्टिस फोल्डर में हो करंटली। अब इसके अंदर की सभी File आपको ऐड करनी है तो ये कमांड ध्यान से टाइप करना है, एट्रिब, ध्यान से टाइप कीजिए, एट्रिब स्पेस, एट्रिब के बाद आपको स्पेस देना है, उसके बाद प्लस देना है, प्लस देने के बाद एच टाइप करना है, उसके बाद स्पेस देना है, प्लस देना है, फिर आर टाइप करना है, फिर स्पेस देना है, फिर प्लस टाइप करना है और फिर एस टाइप करना है, H R S plus plus, सबके बीच में स्पेस याद रखिए और एंटर बटन प्रेस कीजिए। दोबारा कमांड बता रहा हूँ, attrib space plus H space plus R space plus S, याद रखिए स्पेस मत भूलिएगा और एंटर बटन प्रेस कीजिए। जैसे आप एंटर प्रेस करते हो उसके बाद आप बोलोगे कुछ तो नहीं हुआ है पीछे Files के साथ, हुआ है। यहाँ पे आकर राइट क्लिक कीजिए और रिफ्रेश कीजिए, पीछे की सभी की सभी Files गायब हो चुकी है। अब यहाँ पे File में जाकर फोल्डर ऑप्शन में जाकर कुछ भी करो, यहाँ पे व्यू में जाकर कुछ भी चेंजेस करो, शो करो, don't show करो, वो Files यहाँ पे दिखने वाली नहीं है क्योंकि ये dos command के थ्रू hide हो चुकी है दोस्तों। अब dos command के थ्रू ही अगर आपको शो करना है दोबारा तो आपको यहाँ पे एक कमांड दोबारा टाइप करनी होगी। वही कमांड आप दोबारा टाइप कीजिए और जहाँ जहाँ आपने प्लस ऐड किया है वहाँ वहाँ माइनस ऐड करोगे, यानी कि attrib space minus H space minus R और स्पेस माइनस एस, याद रखिए, एंटर कीजिए। जैसे आप एंटर करोगे यहाँ पे पीछे की Files आपको पूरी की पूरी दिखाई दे रही है, लाइव दिखाई दे रहा है कि भाई ये File शो हो चुकी है। तो अभी ये कमांड हमने देखा कि भाई हमारा डेस्कटॉप के ऊपर कोई फोल्डर है तो उसे कैसे hide करते हैं, लेकिन आपके मन में डाउट रहेगा कि मेरा तो डी ड्राइव में फोल्डर है। जैसे मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँगा, डी ड्राइव में आते हैं और यहाँ पे डी ड्राइव के अंदर ये देखिए, डी ड्राइव के अंदर मेरा एक I am P folder है। अब मैं ये I am P folder को hide करना चाहता हूँ तो मैं कैसे करूँगा I am P folder को hide, ऐसा आपका कहना रहेगा तो मैं आपको वो भी कमांड दिखा देता हूँ, don't worry. तो यहाँ पे डी ड्राइव में आपको जाना है तो आपको कमांड क्या लिखनी है मैं आपको दिखा रहा हूँ, जरा ध्यान से देखिए। सबसे पहले आपको डी कोलन यहाँ पे लिखना है क्योंकि डी ड्राइव के अंदर का File या फोल्डर जो भी है आपको hide करनी है सभी। तो आप यहाँ पे डी कोलन लिखोगे और एंटर बटन प्रेस करोगे। सबसे पहले डी कोलन लिखिए, जो भी ड्राइव में जाना है पहले उस ड्राइव का नाम लिखिए, कोलन लिखिए, आप उस ड्राइव में आ चुके हैं। उसके बाद उस फोल्डर में जाना पड़ेगा। फोल्डर में जाने के लिए C D space I M P नाम का फोल्डर मैंने आपको कहा, तो C D space I M P मैंने लिख दिया, एंटर। तो I am P folder में हम आ चुके हैं। I am P folder में यहाँ पे ओपन भी कर देता हूँ। ये देखिए I am P folder में एक और फोल्डर है और यहाँ पे कुछ Files भी है। तो मैं यहाँ पे सारी की सारी Files hide करना चाहता हूँ आईएमपी फोल्डर से, राइट। तो मैं यहाँ पे वही कमांड दे दूंगा। वही कमांड टाइप करने के लिए मैं सिंपली अप एरो कीबोर्ड पे प्रेस कर रहा हूँ। Up and down arrow press करके आप ऊपर की कमांड ले सकते हैं, जो ऊपर आपने जो भी कमांड दी ना वो सारी कमांड आ जाती। Up and down arrow keyboard पे प्रेस करने के बाद आपको दोबारा कमांड टाइप करने की ज़रूरत वैसे है नहीं है। तो यहाँ पे आ चुका है, देखिए attrib space plus H space plus R space plus S. क्यों है ये? ये hide करने के लिए कमांड मैंने यहाँ पे सिलेक्ट की है। एंटर एंटर करते ही यहाँ पे hide हो चुकी है, लेकिन आपको यहाँ पे आके क्या करना पड़ेगा, रिफ्रेश करना पड़ेगा। रिफ्रेश, देखिए सारी फोल्डर जितने भी उस फोल्डर में जितने भी File फोल्डर है सब कुछ hide हो जाएगा। ओके, hide होने के बाद यहाँ पे आइए और फिर से आप इसे अनहाइड करना चाहते, यहाँ पे अनहाइड के लिए ये कमांड चूज कीजिए। मतलब ये कमांड आपको कैसे मिल रही है, क्योंकि आपने ऊपर लिखी है, ऊपर कमांड पहले लिख चुके आप, तो आप अप एरो प्रेस करते जाइए, ऊपर की कमांड यहाँ पे एक एक करके दिखाई देगी और जो कमांड आपको चाहिए वहाँ पे आकर स्टॉप हो जाइए और एंटर बटन प्रेस कीजिए। एंटर प्रेस करते ही यहाँ पे ये सारी की सारी File यहाँ पे शो हो रही है। तो ऐसे आप कोई भी फोल्डर, कोई भी फोल्डर में जा सकते हैं, कोई भी ड्राइव में जा सकते हैं, कहीं पे भी File आपकी है तो वहाँ से उन File को आप hide कर सकते हैं। टेक्निकली hide करने की आइडिया मैंने आपको दे दी दोस्तों, ज़रूर ट्राई करना इसे। और ऐसी टेक्निक्स और भी सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकॉन पे क्लिक कीजिए, साथ ही में लाइक ज़रूर कीजिए। याद रखिए dos command के अंदर ढेर सारे कमांड्स होते हैं, एक एक करके मैं सारी कमांड्स को यहाँ पे एक्सप्लोर करते जाने वाला हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकॉन पे क्लिक कीजिए और मेरी टीचिंग स्टाइल पसंद है तो डिस्क्रिप्शन में मेरे कोर्सेज की लिंक मैंने आपके लिए छोड़ दी है, आप देख लेना। फिलहाल तो आज की वीडियो में इतना ही, अपना ख्याल रखिए। File hide करने से रिलेटेड नया टिप्स मैंने आपको यहाँ पे बताया, ये आप अपने दोस्तों को ज़रूर बताना, यानी कि वीडियो को शेयर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.